हैं तरक्की से, कामयाबी से और ये ये जो मैच हारना है, इसको क्या आप मेरिट का कत्ल समझते हैं कि हमारे क्रिकेट टीम में मेरिट नहीं है, afganistan की टीम को एक अच्छी टीम समझते हैं, या क्या आप समझते हैं कि कुछ चेक एंड बैलेंस ही नहीं है हमारे मुल्क के अंदर? What do you make of that sir?
Cheema साहब, मैं सबसे पहले तो ये पूछना चाहूंगा कि ये आ, हार तो गए, वापस किस तरह आएंगे? पैदल आएंगे वहां से? कि सुना आज पीआईए की बहत्तर फ्लाइटें कैंसिल हो गई। और मुझे इन पे कोई दुख नहीं है, ये बच्चों पे क्या दुख होना है, छोटे छोटे बच्चे। और इनको भेजा किसने था भाई वहां पे? चीमा साहब, मुझे भेजने वालों पे अफसोस है जिनको पता नहीं था कि ये बच्चे किस काबिल हैं, ये क्या करना चाहते। pakistani क्रिकेट टीम का या किसी भी स्पोर्ट्स टीम का बाहर जाना जरूरी है? कि क्यों कौम का पैसा खर्च कर रहे हैं? अभी तो जो मियां साहब ने बिरयानी दी थी वो भी हजम नहीं हुई जो रात को उन्होंने दी थी, तो लोगों को ये टीका लग गया, बेचारे परेशान है। अभी तो लाहौर, खैर लाहौर के बंदे तो आए नहीं थे जलसे में, जो बाहर से आए थे, जो जलसा मना कर गए खुशियां कि मियां दे नारे बजणगे, अभी तो घर भी नहीं पहुंचे तो ऊपर से खबर उनको ऐसी बिजली की तरह गिरी उनके ऊपर। चीमा साहब, मुझे समझ नहीं आती कि ये इस, इस कंट्री के साथ हो क्या रहा है। ये पहले भी मैंने सुना, जो मैंने यहां तक या तो मैच बेचे जाते हैं या पर्चियों पे लोगों को रखा जाता है, सिफारिशी रखते हैं, परफॉर्मेंस नहीं है। और उसमें मैं अब चीमा साहब इस पे जितना भी अफसोस किया जाए कम है। ऐसी टीमों को खुदा रा अभी आखिरी इस, इसके बाद टीमें बाहर ना भेजा करें। आपको पता है पहले हमारी टीमें आती हैं वेस्टर्न मुल्कों में, आधी टीम तो वापस जाती ही नहीं, आधे तो वहां पॉलिटिकल असाइलम ले लेते हैं, आधे वहां ऊबर चला रहे होते हैं। तो क्या जरूरत है तकलीफ करनी? गरीब एक बैंकरप्ट मुल्क है, उसकी टीम को उठा के जहाजों पे बिठा के ले जाना, सिफारिशी इनके वीजे लगवा कर, क्या जरूरत है ये मजाक करने की? क्या है इसकी जरूरत? मैं समझता हूं कि इसके बाद pakistan की किसी टीम को बाहर नहीं भेजना चाहिए। pakistan में कोई आके खेल रहा हो तो चलो पेश कर दें उनको कि ये लो जी हमारे बच्चे आपके साथ मजाक करना चाहते हैं, वरना इनको बाहर ना भेजा करें। ये ना सिर्फ कौम की बेइज्जती है, बल्कि लोग बेचारे टीवी के सामने बैठ जाते हैं छुट्टियां करके। आपको पता ही पहले pakistan सारा फारिग है। पिछले तीन चार जब से ये इंग्लैंड गए हैं, किसी फेडरल गवर्नमेंट के किसी दफ्तर में कोई काम नहीं हुआ। सारा दिन वो बैठ के सिगरेट पीते हैं, चाय पीते हैं और टीवी देखते हैं दफ्तरों में। इस कौम के साथ अब मजाक ना किया करें, ये मजाक था ये। दूसरा वो पीआईए की मैंने आपको बताई, 72 फ्लाइट्स कैंसिल दिस मॉर्निंग। एक दिन में 70 करोड़ रुपए का खसारा हो रहा है। दस हजार मुसाफिर जलीलो ख्वार हो गए।
ये फ्लैगशिप है, ये फ्लैग, ये हमारा कहते हैं, ये झंडा लेके पूरी दुनिया में जाते हैं। कहाँ जाते हैं? पहले आप यूरोप में और अमेरिका में तो बैन है आप, वो चार पांच जो मिडल ईस्ट की स्टेटें हैं जो दो दो घंटे के फासले पे, वहां भी नहीं अब जा पा रहे हो आप। <clears throat> लेकिन ये कि देखना चाहिए जो pakistan चला रहे हैं कि हम कहाँ जा रहे हैं, what is our direction. मियां साहब के सामने जिस तरीके से स्टेट ने सरेंडर किया है कल परसों, दुनिया परेशान है, बजाय गुडविल के नुकसान पहुंच रहा है उनकी रिप्यूट को। सारी दुनिया कह रही है इस वक्त चीमा साहब का इलेक्शन हो चुका है, अब इलेक्शन का एक्सरसाइज करने की क्या जरूरत है, सारी दुनिया ये कह रही है। और बिल्कुल ये जिस तरह क्रिकेट का मैच है इसी तरह आपकी सियासत है, वो भी बिल्कुल वो ड्रामा ही है, क्रिकेट मैच ही है वो भी। या तो वो बिक जाता है, जिस तरह मैंने कहा रेट लग गया, <clears throat> बुकी रेट लगा देते हैं, तो या फिर वो एक एक्सरसाइज है खामखा। एक तो वो प्रेसलर तरमीम की वजह से मेरा ख्याल है कोई ना कोई बंदा इन्होंने रखना होता है वजीर आजम हाउस में, लेकिन वो भी एक तकलीफ ही करते हैं। अमेरिकन पहले परवेज मुशर्रफ को, ज़ियाउल हक को भी सपोर्ट करते ही रहे हैं, देते रहेंगे पैसे आपको, डॉलर डॉलरों की परेशानी ना करें, इस एक्सरसाइज से बचें, इस कौम का पैसा बचाएं। मियां साहब ने कौन सा आके वहां पे अपना कोई दस निकाती प्लान रखा है, रोड मैप रखा है कि मैं इस तरह इकानमी बचाऊंगा, दहशतगर्दी बचाऊंगा, या मैं किस तरह करप्शन को रोकूंगा। कुछ भी नहीं है उनके पास। बल्कि आज मैं सुन रहा था काकड़ साहब और सारे उनकी आधी कैबिनेट बैठी हुई थी, लोगों ने क्वेश्चन किए हैं जी किसके किसकी वजह से ये सारा नादरा जो था वो एयरपोर्ट पे पहुंच गया था, वो बायोमेट्रिक करने के लिए किसके हुक्म पर गया, वो नहीं जवाब दे सके। क्या जवाब दे, शर्मिंदगी है। ये पच्चीस करोड़ लोगों के लिए इस तरह नादरा जाता है <clears throat> बायोमेट्रिक करने के लिए एयरपोर्ट पे। पुलिस का प्रोटोकॉल है, किस उनके पास कोई पोजीशन नहीं है, कोई सरकारी पोजीशन नहीं है। बल्कि अभी तक तो वो फ्यूजिटिव है, अभी तक तो वो भागे में, अभी तक तो वो सजा याफ्ता है, कल को पता नहीं कोर्ट्स उनके साथ क्या करेंगे ये। लेकिन चीमा साहब, इस कौम के साथ मैं समझता हूं कि मैं पहले जिस तरह कई दफा दुखी होकर ये कहता हूं बड़े दुख के साथ कि खुदा ने भी हमें अबेंडन कर दिया, ना दुआएं सुन रहा है ना बद दुआएं सुन रहा है। आप देखें ना ये क्रिकेट मैच है, और हमारे भाई जो afganistan में जिनके पास ना कोई यूनिफॉर्म है, ना क्रिकेट है, ना उनके पास कोई पैसे हैं, ना टके हैं, वो भी अब आपको उन्होंने चेन्नई में उन्होंने हिस्ट्री बना दी है। तो इन, इन बच्चों को वैसे चाहिए इंडिया में पॉलिटिकल असाइलम ले लें वैसे, या बांग्लादेश चले जाए वहां से, इधर pakistan ना आए। ये किस मुंह से आएंगे pakistan? क्या आके लोगों को बताएंगे हम क्यों कौन है? इससे ज्यादा भी तजलील दुनिया में पॉसिबल है कि एक ऐसी कौम ने हराया आज उन्हें जिनका जिनके ना पूरा कोई ब्रिज ही पूरा साबित नहीं है उनके कंट्री के अंदर, कोई सड़क ही सीधी नहीं है, प्ले ग्राउंड होना, यूनिफॉर्म लेना, बड़े बड़े महंगे कोच रखना तो बहुत बड़ी बात है। डॉलर उनके अमेरिका नहीं दे, सैंक्शंस उन पर लगी पड़ी हैं। मैं हैरान हूं वैसे जाती तौर पर चीमा साहब, मैंने पहले भी आपको कई दफा कहा था कि pakistan के लोगों को खुदा का नाम है लंदन भेजने की बजाय ना काबुल यूनिवर्सिटी में भेजा करें। ये वहां से जाके इकोनॉमिक्स पढ़ें कि किस तरह सैंक्शंस के दौरान, सैंक्शंस के दौरान आपके सारे डॉलर सक करके वो ले, किस खूबसूरती के साथ। एक खुदा दा ना जी, ये सी एस एस अफसरान जो आप भेजते हैं यहाँ पे, इनको काबुल और कंधार की यूनिवर्सिटियों में भेजा करें, वहां से ये डिग्रियां लेकर आए कि मुल्क किस तरह चला। ये हम हाथ बांधते हैं, ये साढ़े हाथ जे, ये अपनी क्रिकेट टीम भी उनको कहो उधर जाके खेला करें। और ये आपके सी एस एस अफसर जाके आपका हर डिपार्टमेंट चलाने वाला जो है ना, उसके पास या ऑक्सफोर्ड, कैम्ब्रिज और हार्वर्ड की डिग्री, इनको कंधार यूनिवर्सिटी में भेजें, ये वहां से सीख कराएं कि किस तरह सैंक्शंस के दरमियान सर्वाइव किस तरह करना है। आपके ऊपर तो सैंक्शंस ही कोई नहीं ना, आप तो आईएमएफ के बिलियंस लेकर भी नहीं सर्वाइव कर रहे अभी, अभी तक, तो वो बगैर किसी के कर रहे। तो चीमा साहब आज हिस्ट्री बनी है, लेकिन मैं समझता हूं कि आप बस्तियों की नई गहराइयां ढूंढते हर वक्त मुतलाशी रहते। आज वो आपने स्पोर्ट्स में देख ली, कौम पहले ही डिमोरलाइज्ड है, सीरियसली डिमोरलाइज्ड। ये उसके लिए एक अलग जलती पे तेल वाली बात है। चीमा साहब इस पे जितना भी दुख किया जाए कम है। आज ये pakistan की स्पोर्ट्स की हिस्ट्री का डार्केस्ट डे है, लेकिन इसका, इसका, इसका रिजल्ट निकलना चाहिए। आज इनको अपने क्रिकेट एसोसिएशन के दफ्तर बंद कर देने चाहिए। वो जो मुलाजमीन है उनको शनाख्ती कार्ड दफ्तर में ले जाएं, वहां उनको रख दें। ज़काउल्लाह साहब इनकी शुगर मिल है, इनको कहें आप उधर चले जाएं या मंडी बहाउद्दीन चले जाएं, आप जहां से हैं ये। आ, लेकिन ये कि आज के बाद ना क्रिकेट का नाम लें, हॉकी शाकी फुटबॉल तो वैसे ही खत्म है वहां। तो स्पोर्ट्स तो होती है उन कौमों के पास जिनके पास, जिन सबसे पहले जिनके अंदर नेशनलिज्म हो। नेशनलिज्म तो है नहीं। और हो सकता है आज का मैच भी बेचा हो, क्या पता है कोई पठान भाइयों ने अच्छे पैसे लगा दिए हो, उनके पास पैसा तो बहुत।
तारड़ साहब वैसे ही लगता तो यह है कि afganistan में ज्यादा नेशनलिज्म है, जैसे वो जैसे वो जज्बे से खेल रहे थे।
हाँ, जिस तरह जज्बे से खेल रहे हैं, जिस तरीके से उन्होंने ट्रैवल एडवाइजरी दे दी थी pakistan, उन्होंने कहा उधर ना जाना भाई, उधर बहुत खतरनाक हालात, जिस तरीके से आपका वो मजाक उड़ाते हैं। इस दफा जो तालिबान आए हैं वो, वो different, these are the different Taliban than the previous one. उन्होंने अब कोई किसी चीज को जलाया नहीं है, किसी को तोड़ा नहीं है चीज, किसी चीज को उन्होंने। और मैं हैरान हूं, अगले दिन मैंने यूट्यूब पे एक, एक अफगानी अमेरिकन गया afganistan के अंदर, वो, वो उसने कहा कि मैं रात को ट्रैवल करता रहा हूं, कोई क्राइम नहीं है कहीं, जगह जगह तालिबान मुझे रोक के पूछते थे तुम ठीक हो, तुम्हें कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, तुमने खाना खाना है। मैं अब सरप्राइज। और आप अपने मुल्क के अंदर देख लें हालात के, तो वो तो वो उनके पास ये जज्बे के साथ चीजें होती, जज्बे के साथ। तो हमारा जज्बा कोई नहीं ना। दर हकीकत हमारे जो दस पंद्रह हजार जो रूलिंग एलीट है वो सारी डुअल सिटीजन है, वो तो pakistan लूटने के लिए जाते हैं, वेकेशन के लिए जाते हैं, रहते तो वो लंदन वासी हैं। देखे ना जो नया प्राइम मिनिस्टर है वो भी लंदन से आया, जो इससे पिछला था वो भी फौरन वहां वापस गया। अब बच्चे प्रॉपर्टियां सब कुछ वहां है हर एक की। तो वो pakistan के लिए क्यों खेलेंगे या pakistan के लिए दर्द सर क्यों लेंगे? आप तो मेरे ख्याल में आजाद नहीं है, आपका कैपिटल तो अभी तक लंदन में है। आपसे तो ब्रिटिश लोग परेशान है, वो कहते हैं यार ਅਸੀਂ ਸੰਤਾਲੀ ਛੱਡ ਕੇ ਆ ਗਏ ਸਾਂ, फिर ਸਾਡੇ पीछे पीछे।
कोई समझ नहीं चीमा साहब वैसे सख्त मायूस सख्त मायूस था मैं कि ये afganistan insultive I felt insultive मैंने कि ये वो आपने एक वर्ल्ड कप लेने वाले को वजीर आजम बनाया इसी क्रिकेट टीम का। तो बस तो तो। और आज आप अंजाम देख लें अपना क्या क्या इसके बाद वैसे आप इसके बाद आपकी टीम को हम सीरियस नोट्स पे कह रहा हूँ चीमा साहब आपकी टीम को pakistan से बाहर नहीं जाना चाहिए दोबारा इसकी फंडिंग बंद कर देनी चाहिए।
ये तारड़ साहब तारड़ साहब आपको पता है कि रमीज राजा जो हैं pakistan cricket पीसीबी के हेड रहे हैं इमरान खान के दौर में, उन्होंने एक उन्होंने pakistan की नेशनल असेंबली की स्पोर्ट्स कमेटी के अंदर ये कहा था कि आज अगर bharat आईसीसी को पैसे देने बंद करे तो pakistan में क्रिकेट बंद हो जाएगी, क्योंकि वो जो पैसा bharat से जाता है आईसीसी में जाता है, उस आईसीसी से हम चलते हैं। तो मैं तो इस बात पे बड़ा शोर मचा चुका हूँ कि ये तो इंडिया pakistan की पीसीबी को स्पॉन्सर कर रहा है। तारड़ साहब हम तो ये भी नहीं खेल सकते, कभी नजम सेठी, कभी ये पता नहीं क-, का जिया कौन आ जाते हैं, ये इतने अमीर लोग हैं, इनको क्या तारड़ साहब शौक है क्रिकेट चलाने का।
हाँ, सिफारशी बच्चों को आगे भर्ती करना, वो पेप्सी वालों का इश्तेहार है, कोई उसमें से खा पी लेते होंगे, कोई इधर उधर कोई टीके लगाते होंगे चीमा साहब। pakistani तो बगैर लालच के कुछ नहीं करते। ये शेक हैंड, ये स्माइल नहीं देते बगैर लालच के, शेक हैंड करना तो बहुत दूर की बात है।
वाह,
ये तो सवाल ही नहीं पैदा होता, कोई ना कोई अट्रैक्शन तो है ना इस चीज के अंदर, जो सारे भाजपा सिफारिशें कराते हैं एक दूसरे के साथ। सिफारिशें, नजम सेठी साहब की मैंने पूरी स्टोरी पढ़ी थी, उन्होंने अपना जर्नलिज्म कैरियर सारा छोड़ के इसमें आए थे, कोई Non-profit काम के लिए तो नहीं आए थे, अल्टीमेटली कोई चार्म तो होगा इसमें। लेकिन ये कि मैं हैरान, और सिफारिशें चलती, मुझे मैंने देखा कितना प्रेशर था इमरान खान साहब पे और दूसरे लोगों पे इसी की चेयरमैनशिप के लिए। लेकिन मेरा ख्याल आज के बाद इसको बंद कर देना चाहिए। ये इस, इस, ये national embarrassment, it is a national embarrassment. ना सिर्फ ये कि बहुत, और जब पता हो, लेके जाने वालों को पता होगा ये किस किस्म की टीम है। ये बच्चे तो मुझे लग रहा है गुल्ली डंडा खेलते पकड़ के लेकर गए हैं, क्रिकेट तो उन्हें पता ही नहीं था खेलना किस तरह। पिछली दफा तो मैं, मैं गारंटी करता हूँ बेचा इन्होंने मैच, क्योंकि वो यकलख रुक गए थे। आज भी जो afganistan की टीम से सतासी रन से हारे हैं, होता है ना कोई एक दो रन से, 87 रन के हाथ से हारे, 87। इन बच्चों को चाहिए कि उधर पॉलिटिकल असाइलम ले लें bharat में, या बांग्लादेश चले जाए, वहां स्वेट शर्ट्स की जो फैक्ट्री है उनमें लग जाए जाके काम करें। इधर आने की क्या जरूरत? ये तो वापसी, वापसी पे आने के लिए फ्लाइटें तो है नहीं, इनको साइकिलों पे आएंगे या पैदल आएंगे।
सही कह रहे हैं तारड़ साहब, ये तो हाँ।
वैसे अच्छा तो है, इनको कहें यार पैदल निकलो तो चलो पैदल चलो, लाहौर वाले पास मुंह कर दो।
<laughs> तारड़ साहब इसके लिए देखिए ये भी बदकिस्मती है कि pakistan cricket टीम, अ, जो है वो दुबई के हो गया। ये तारड़ साहब एक जरा इस पर भी कमेंट कर दें थोड़ा सा। तो वो शुक्र है कि bharat ने वीजे नहीं दिए, वरना pakistani खिलाड़ी लोग देखने चले जाते तो उन्होंने बेइज्जती नाल ही मर जाना है तारड़ साहब उत्थे।
हाँ बिल्कुल मैं कहता हूँ, देखिए कहते हैं ना, कहते हैं अल्लाह ताला के हर काम में कोई बेहतरी होती है, तो शुक्र करन वीजा नहीं लंबे।
ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਸੀਟੀਆਂ ਮਾਰ ਮਾਰ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਸ਼ਰਮ ਸੀਟੀਆਂ ਮਾਰ ਮਾਰ ਕੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਸ਼ਰਮਿੰਦਗੀ ਨਾਲ इमेजिन करो you are sitting in और पिछली दफा आपको पता है ना आपके पठान भाइयों ने दुबई में आपको कुर्सियां मारी थी स्टेडियम में।
<laughs> बिल्कुल सही कह सही कह
आज कोई नए लतीफे बनने थे, लोगों ने सीटियां मारनी थी, शर्मिंदगी से लोगों ने भागना था वहां से, इनको जगह नहीं मिली। इन्होंने कहना जी हम तो हम तो pakistani नहीं है, हम तो इधर से ही, हम तो इधर मुंबई से आए हैं। इन्होंने तो ये कहना, लेकिन
उन्हें उन्हें ਕਿਹਾ ਅਸੀਂ ਤੇ ਆਪਣੇ ਵਡੇਰੇ ਲੱਭਣ ਆਏ ਹਾਂ।
ਅਸੀਂ तो, हम तो अभी इधर अपनी प्रॉपर्टी देखने आए थे ग्रैंडफादर की। लेकिन चीमा साहब ज्यादती आज मैं क्या करूं, इसका सख्त ज्यादती है आज। एक तो मैं पीआईए का सुबह सुबह सुना तो उसका अफसोस था, कोई काकड़ साहब ने आगे से कड़ाके निकाल दिए जब उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो। और एक अभी खबर यहाँ पे थी, वो आपके सुनने वालों तक तो अभी पहुंची नहीं होगी। यहाँ पे एक सिनेगाग के अंदर एक यहूदी को मर्डर कर दिया गया है, डिट्रॉइट, डिट्रॉइट दस इसराइल की वजह से, इसराइल की वजह से।
वो वो क्यों तारड़ साहब ये इसराइल फलस्तीन की
वो जो मैं आज सुबह खबर पढ़ रहा था एक जगह, चीमा साहब आपकी जो इस वक्त हमास है, अलकायदा और आइसिस, ये लोन जो लोन होते हैं ना, जो अकेला ऑपरेट करते हैं, लोन उनको प्रमोट कर रहे हैं क्योंकि वो इंटेलिजेंस एजेंसियां उनको ट्रैक नहीं कर पाती, they are promoting it.
lone lone wolf lone wolf.
वो अपने सपोर्टर और सिंपथाइजर्स को कह रहे हैं कि आप इस तरह के अटैक करें, तो वो कर रहे हैं। एक अगले इससे पहले एक वो सत्तर साल का बाबा था जिसने छह साल का बच्चा मार दिया था अमेरिका में, आज ये दूसरा वाकया डिट्रॉइट में हो गया। ज्यादती है और इसमें से निकलेगा कुछ भी नहीं। इसमें यकीन करें इस वक्त दो बिलियन के करीब मुसलमान हैं, उनकी सख्ती आई सारी दुनिया के। आप पहले इस्लामोफोबिया इस्लामोफोबिया है, अब नफरतें मजीद बढ़ेंगी और जो बेचारे बेदोशे लोग फलस्तीन में मर रहे हैं वो एक अलग ज्यादती है। बच्चे उनमें देखिए, आज मैं हैरान था, पांच हजार मर चुके हैं जिनमें आधा आधे के करीब बच्चे, उनका क्या कसूर। लेकिन आज पूछना चाहिए हमास वालों ने, भाई तुमने क्यों शुरू किया था, तुमने इससे क्या गेन किया है या क्या गेन करोगे इससे। ज्यादती है, ज्यादती।
बिल्कुल तारड़ साहब, और ये तो जंग मिडल ईस्ट से निकल के तो और मुल्कों में चली जाएगी, जो तो जो कि सारी बात है ख़तरनाक है और ये हर तरफ बदअमनी फैलेगी और ये मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन जो हैं, ज़ाहिर बात है ये उनका भी इम्तिहान है कि वो
नहीं, मतलब मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशंस का तो कारोबार है ना ये। वो तो वो तो देखें जितना ज्यादा इस तरह की, मैंने आपको अगले दिन कहा था, मैंने कहा ये जो हमास ने जो किया इससे जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनके हौसले बुलंद हो। और आज जो आप कह रहे हैं कि स्प्रेड होने के, आज पहली दफा छह बहरी छह बहरी जहाज चाइना के जो हैं वो वेस्ट एशिया में आ गए। वो, वो ए, ए, पहला उनका साहब कुवैत और ओमान से होकर वो छह के छह वहां आ गए, उनका डिस्ट्रॉयर है एक जो आ गया वहां, और फर्स्ट टाइम। और दूसरा जो कल आ, आपने देखा होगा फिलिपाइन और चाइना का जो कोलिजन हुआ है शिप्स का और उसके बाद आज आज सारा वेस्टर्न मीडिया उसी को कर रहा था, बल्कि स्टेट डिपार्टमेंट और पेंटागन की उसके ऊपर ब्रीफिंग थी आज इन चीजों के ऊपर कि फिलीपीन और चाइना और जो चाइना के छह जहाज जो आ चुके हैं आसपास वहां पे, this is this is some serious matter, serious matter. लेकिन क्वेश्चन अगेन कि हमास ने क्यों शुरू किया और इससे क्या निकलेगा, ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन।
बिल्कुल सही कह रहे हैं तारड़ साहब, वो तो एक है। तारड़ साहब, pakistan के हवाले से थोड़ी गपशप करें कि ये आज उन्होंने कहा है कि जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि जो मिलिट्री ट्रायल है वो सिविलियंस का नहीं हो सकता। आप कैसे देखते हैं, क्योंकि ये 9 मई के वाक़यात के बाद बहुत सारे लोगों के ऊपर जो मिलिट्री ट्रायल हो रहा था, तो do you believe that this is a breath of fresh air जो है वो मिलेगी पीटीआई को, या आप समझते हैं कि इससे कोई डायरेक्शन बदल सकती है? क्योंकि सुप्रीम कोर्ट अगर ये कह रही है कि आप सिविलियंस को मिलिट्री कोर्ट में ट्राई नहीं कर सकते, तो इट मीन्स के जो हो रहा था वो गलत हो रहा था। What do you make of that sir?
Cheema साहब, सबसे पहले दो खबरें थी आज जुडिशरी रिलेटेड। एक तो ये खबर थी ये मिलिट्री ट्रायल के बारे में, दूसरा डार साहब को आज क्लीन चिट दे दी गई, दोबारा उनको ग्रीन सिग्नल दे दिया गया सारा कुछ। जो इस पे जो ये जो एक तो सबसे पहले इस पे इसके ऊपर अपील का हक है, वो पता नहीं अब अपील करते हैं या नहीं करते इसके खिलाफ। और उसके बाद चीमा साहब, इससे पहले पहले ही फैसला लिया जा चुका है कि जो काफी लोगों को छोड़ दिया जाएगा। तकरीबन 101 लोग हैं, 104 लोग हैं जिनके खिलाफ मिलिट्री ट्रायल में केस चलना था। उनमें से वैसे ही जो मेजॉरिटी इररेलिवेंट थे, जिनके बारे में कहा जाता है कि जिनकी ज़हन साजी की गई थी, बच्चे एक खास एज के थे, गरीब घरों से थे, उनसे तो पहले ही एक एसओपी उसके बारे में बना लिया गया था कि किस तरह उनको छोड़ना है, उनसे कौन सा एफिडेविट लिखवाना है, उनसे उनमें से कई जो है वो गवाह बनेंगे, कई जो है उनके पेरेंट्स उनके जिम्मेदार बनेंगे और उनको छोड़ना छोड़ा जाना, ये बिल्कुल ये ऑलरेडी हैज बीन डिसाइडेड। तो मैं समझता हूं कि इसमें देखें मिलिट्री ट्रायल नहीं होगा, लेकिन ये बताएं कि जिस तरीके से नवाज शरीफ साहब को कल उनके चार मिनट के अंदर जमानत दी गई है, आज डार साहब को जो है उनको भी फारिग उन्हीं अदालतों ने कर दिया है, तो इनको मिलिट्री ट्रायल में नहीं होगा तो जो दूसरी अदालतें होंगी वो मिलिट्री स्टाइल में बिहेव करेंगी। वो फिर ये इसमें कौन सी बड़ी बात है? अगर किसी को आज एक और बात है, आज आपको पता है ना कि आज साइफर के हवाले से भी जो है वो फर्द जुर्म जो है वो केस जो है वो रजिस्टर किया जाए, जिसमें से खान साहब का बचना बड़ा मुश्किल है। वो चौदह साल उसकी सजा है, इससे भी ज्यादा सीवियर सजा भी हो सकती है शाह महमूद कुरैशी साहब और इमरान खान साहब के बारे में आज वो भी एक हो। लेकिन चीमा साहब देखा जाए तो जो कुछ भी हो रहा है, मैं समझता हूँ जिस तरीके से नवाज शरीफ साहब को बिल्कुल रिसीव किया गया, प्रोटोकॉल सारा कुछ एक गैर मुनासिब सा लग रहा था, लग रहा था फैब्रिकेटेड है। इलेक्शन से पहले ही इलेक्शन का रिजल्ट दे दिया गया है। ये ज्यादती की, इनको चाहिए था कुछ एक्सरसाइज कर लेते, दुनिया देख रही थी आपको, pakistani देख रहे थे आपको। ये इलेक्शन से पहले ही इलेक्शन अपनी क्रेडिबिलिटी लूज कर रहा है, ये ज्यादती है मैं समझता हूँ। इन्हें चाहिए था कि वो आते, अदालत में जाते, प्रोसीडिंग होती, चाहे एक रात किसी रेस्ट हाउस में रख लेते, कोई एक एक उसको सिविलाइज तरीके से सारा कुछ करते। अब वो जिस तरीके से सारी चीज लेटी जा रही है, सलूट उनको पड़ रहे हैं, ब्यूरोक्रेसी बिछी जा रही है, मेरा मकसद सारा एक इस तरीके से किया जा रहा है कि इलेक्शन से पहले ही उसकी क्रेडिबिलिटी को खराब कर दिया उन्होंने खुद ही लोगों ने। ये ज्यादती, ये सख्त ज्यादती। अब अब इलेक्शन अगर उनको जितवा दिया तो अब एक्सरसाइज करने की क्या जरूरत है? चार पैसे बचा लें, बैंकरप्ट आप पहले चले, पैसे नहीं बचाने, कोई शॉपिंग वॉपिंग कर ले। लंदन में बच्चे आपके महंगाई के नीचे आए पड़े हैं, कई आपकी ब्यूरोक्रेसी के लोग जो है उनके बच्चे बड़े परेशान हैं, ट्यूशन फीसें भी कई की ड्यू है, सर्दियां आने वाली हैं, जैकेटें लेनी है, कपड़े लेने हैं, तो इलेक्शन के पैसे बचा के उनको भेजें, क्या फर्क पड़ता है? इस कौम को तो पता चल चुका है कि अगला वजीर आजम कौन है। ये तो खामखा एक्सरसाइज कर रही, बल्कि मैं ये बात नहीं कर रहा हूँ, इस वक्त बड़े बड़े मुबस्सरीन ये बातें कर रहे हैं। मैं खुद ये जो मैंने दो तीन जो एनालिस्ट हैं उनके सुन के आ रहा हूँ, उनके this is what they talking about कि ये इलेक्शन का रिजल्ट पहले ही निकाल दिया।
जहन साजी शुरू हो गई तारड़ साहब की, इस वक्त नवाज शरीफ ने पावर में आना है, मरियम नवाज ने मुल्क को चलाना है, तो इसका मतलब है तारड़ साहब फिर पीटीआई के जो दिन है वो तो बुरे हैं। और एक तो ये चीज़ हो गई। तो तारड़ साहब जो आज बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा है election delayed is election denied, आपको क्या लगता है सियासत कर रहे हैं? पता तो उनको सारा अंदर खाते है कि क्या होने वाला और क्या है। उस स्टेटमेंट पे बिलावल भुट्टो जरदारी जो कि पिछली हुकूमत में फॉरेन मिनिस्टर रहे हैं, लगता है अगली हुकूमत में ऑपोजिशन लीडर ही आएंगे। How how do you see this?
Cheema साहब, मैं देख रहा हूँ पीपल्स पार्टी और पीटीआई का इकट्ठा होना, उनको सिमिलैरिटीज उनकी देखें, मुफाद उनका एक हो जाएगा, बल्कि वो कुछ सेनेटर्स ने जो डिमांड कर रहे हैं सेनेट के इजलास की, वो भी इसीलिए करना चाह रहे हैं कि वहां पे बैठ के क्रिटिसाइज किया जाए, चीजें अपनी अपनी भड़ास निकाली जाए। तो वो मैं जो मैं देख रहा हूँ, बल्कि उनके रवाबत एक दूसरे के साथ शुरू हो चुके हैं पीपल्स पार्टी और पीटीआई के, तो मैं फ्यूचर में देख रहा हूँ कि वो दोनों मिलके कोशिश करेंगे to play the role of opposition. वो किस हद तक कामयाब होते हैं ये अलग बात है। देखें उनके उनके रवाबत कितने स्ट्रांग हैं एस्टेब्लिशमेंट या ब्यूरोक्रेसी के अंदर, ये सारा एक मैच होगा। लेकिन इसमें ज़ाती तौर पर अगर देखा जाए जिस तरीके से सारा कुछ खेला जा रहा है, Pakistan doesn't look like winning out of it, जो एज अ स्टेट मैं जो समझता हूँ, क्योंकि इस वक्त तीन चीज़ें क्रूशल हैं pakistan के लिए।
दहशतगर्दी के खिलाफ लड़ना, इकानमी, तीसरी करप्शन। तो तीनों जो भी जब हम बातें कर रहे हैं, किसी ने भी आज तक कोई खुल के रोड मैप नहीं दिया। रोड मैप अभी तक जरा एग्रीकल्चर के हवाले से सिर्फ दिया है तो आसिम मुनीर साहब ने दिया है, उसके हवाले से उन्होंने कुछ चले भी हैं या माइनिंग के हवाले से। बाकी सियासी सेटअप में तो किसी के मुंह से भी नहीं आज तक निकला कि मैं कौन सी इंडस्ट्री लेकर आऊंगा, मैं बच्चों को आगे किस तरह लेकर जाऊंगा, how will go for how we will enter into the next century, जो कि इंफॉर्मेशन की सेंचुरी है। किसी के मुंह से अभी तक नहीं निकला। बल्कि एक और बात बताना चाहता हूँ, नवाज शरीफ साहब के बारे में एक सख्त जो कहा जा आजकल कहा जा रहा है कि he is an old guy, his leaders are old, his ideas are old, most of his सियासतदान जो है वो ट्विटर तक नहीं खुद करते, उन्होंने बच्चे आगे हायर किए हुए जो ट्वीट करते हैं। तो ये पुराने लोग नई, कहते हैं ना, पुरानी शराब नई बोतल में किस तरह डाल के आगे ये दुनिया को सारा कुछ दिखाएंगे, करेंगे, आइडियाज किस तरह लेकर आएंगे, मेरी समझ से बाहर है। एक जो नया इन्होंने अगले दिन बात की है जो इस पे बड़ा क्वेश्चन हो रहे हैं वेस्टर्न मीडिया में कि we want better relationship with with our neighbours, तो वो सियासी जलसों में बयान देने से थोड़ी हो जाएंगे। तो वो उस पर तो आपको काफी स्टेप्स लेने होंगे, काफी ज्यादा, क्योंकि खदशात हैं, इल्जामात हैं। आपके भाईजान ने जो ट्रेड मिनिस्टर भेजा था अपना हाई कमीशन ऑफ इंडिया में, वो तो एक डॉलर भी उसने ट्रेड नहीं किया। आप हमेशा एक कदम आगे लेते हैं, दो कदम पीछे चले जाते हैं। इमरान खान साहब ने एक दफा अनाउंस किया था ट्रेड शुरू करेंगे, शाम को चेंज माइंड। लेकिन ये कि दो जो आपको क्रूशल मैं समझता हूं जिनके साथ आपको ट्रेड शुरू करना होगा, ये रिलेशनशिप बेहतर करने होंगे, Bharat और afganistan. इसके बगैर आप do don't have any choice, no choice.
लेकिन तारड़ साहब Bharat तो बात ही नहीं करना चाहता। वो समझते हैं कि वो अगले दिन डॉक्टर जयशंकर ने कहा, उसने कहा कि जनाब जिस स्टॉक एक्सचेंज में जिस कंपनी जो कंपनी डूब रही होती है उस पर तो कोई पैसा नहीं लगाता, तो हम भी देख रहे हैं कि स्टॉक एक्सचेंज में, या बेसिकली वो कहना चाह रहे थे कि इंटरनेशनल सिस्टम है pakistan is is irrelevant, तो हम क्यों उधर एक दरवाज़ा खोलें?
नहीं सही कहा, नहीं चीमा साहब, मैं हमेशा ये कहता रहा हूं, आपकी जरूरत है, उनकी जरूरत नहीं।
तो तारड़ साहब फिर कैसे ओपनिंग की जाए? ਉੱਥੇ ਜਾਕੇ ਦਿੱਲੀ एयरपोर्ट ਤੇ ਬਹਿ ਜਾਈਏ।
ओपनिंग ओपनिंग करने के नहीं, देखिए सबसे बड़ी जो मेरी नजर में मैं मैं सुन रहा हूं जहां तक कि किसी ना किसी तरीके से डायलॉग शुरू होंगे, करेंगे। अच्छा, उसमें चीमा साहब एक और चीज होती है, कई दफा डायलॉग शुरू नहीं किए जाते, बैकडोर डिप्लोमेसी होती है, नॉन स्टेट फैक्टर जो एक्टर्स होते हैं वो डायलॉग शुरू करने की कोशिश करते हैं। और उसमें मैंने जिस तरह बताया, जो मेरी अपनी इंफॉर्मेशन या मेरी अपनी एक नाकिस राय है, उनको खदशात हैं, वो हमेशा टेररिज्म के बारे से state funded state funded terrorism के, के इल्जाम लगाते हैं।
उनको क्लैरिफाई करना होगा। आपके जिस तरह आपके एनएसए थे पहले, आपके उसी लेवल के लोग पहले भी जनरल फैज हमीद साहब जो है डायलॉग करते रहे हैं मिडल ईस्ट के कंट्रीज में बैठ के, यूएई रोल प्ले करता रहा है। आप किसी ना किसी अपने जो आज भी यूएई की ह्यूज इन्वेस्टमेंट है कश्मीर के अंदर, you can use the UAE channel again, matter of fact आप उनको कह सकते हैं कि हमारी बात कराएं, we are we are ready, हम टेबल पर बैठ के सारा प्रूव करना चाहते हैं कि we are not behind all of this. तो ये चीजें तो अल्टीमेटली किसी ना किसी को तो करना होगा, वरना you don't have any other way forward. आप इसी तरह बैठे रहे, you are losing there. उन्होंने तो आज अपना गगनयान शुरू कर दिया उन्होंने, वो तो मेरा मकसद है अपना तीन उन्होंने अपने एयरफोर्स के पायलट जो है उनकी तस्वीरें भी शाया कर दी हैं, और वो एक बिलियन डॉलर लगा के वो तो जा रहे हैं चांद के ऊपर, बल्कि 2035 तक वो अपना स्पेस स्टेशन बनाना चाहते हैं bharat, 2040 में वो मून पे जाना चाहते हैं। आदित्य वन उन्होंने सूरज की तरफ भेज दिया उनको तो। और दूसरा मैंने आपको कल परसों बताया था कि गूगल अपना फोन वहां बनाना चाहता है, सेलफोन सेलफोन जो है bharat में, और इस तरह की कई चीजें जो मैं गिनवाऊं तो उनकी लिस्ट ही नहीं बनती। जरूरत आपकी है, उनकी जरूरत नहीं है। तो हमेशा ज़हन में रखनी बात चीमा साहब, मैं आखिरी बात यह ऐड करना चाहूंगा, प्यासा कुएं के पास जाता है, कुआं प्यासे के पास नहीं।
बिल्कुल सही कह रहे हैं तारड़ साहब कि प्यासा कुएं के पास जाता है। pakistan को बीच में कुछ ऐसे ममालिक डालने चाहिए ताल्लुकात बेहतर करने में, कोई फ़र्क नहीं पड़ता इस चीज़ से। मुल्कों के लिए इस तरह के जो इवेंट्स हैं वो।